नमस्कार, मैं deepak shukla, motivational speaker and business coach. आज हम इस बात पर चर्चा करने आए हैं कि हमें लोन कितना लेना चाहिए, पहले तो लेना चाहिए कि नहीं और फिर कितना लेना चाहिए। क्योंकि आ, मुझे आज इसे वीडियो बनाना क्यों आवश्यक जान पड़ा, क्योंकि मेरे जितने भी दोस्त हैं या मिलने वाले हैं तो मैंने उनकी एक हैप्पी लाइफ से अनहैप्पी लाइफ होते हुए देखा है लोन के बाद। तो ऐसा उन्होंने क्या किया कि उनकी हैप्पी लाइफ अनहैप्पी लाइफ हो गई। जबकि घर जब बनता है तो सबका सपना होता है और वो जब सपना पूरा होता है तो हैप्पी होना चाहिए, बट वो अनहैप्पी में तब्दील होते हुए देखा है। और उसका क्या कारण है जिसकी वजह से ऐसा हुआ। और एक चीज़ मैं और क्लियर कर देता हूँ कि जब एक चीज़ ऐसी हो जाती है तो हम उससे विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। ये एक ऐसा स्टेप है जो एक बार लिया गया तो हम वापस नहीं खींच सकते। तो कुछ ज़रूरी जानकारी मुझे लगा कि आपको बतानी चाहिए और वही मैं लेके आपके सामने आज आया हूँ, जिसके जो थोड़ा सा अच्छे से प्लानिंग हो जाएगी तो आपकी हैप्पी लाइफ home loan के बाद, घर बनने के बाद मोर हैप्पी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हमें home loan कितना लेना चाहिए। लेना तो चाहिए, ये तो क्लियर है, इसमें कोई दो राय नहीं है और हम सब सहमत हैं। जब हमारी शादी होती है तो हमारा एक साल के अंदर एक सपना नया जागृत होता है कि अपना खुद का घर हो, हमें अच्छा घर बनाना चाहिए। ये सब, ये सपना लेके हम आगे बढ़ते हैं और उसके लिए चा, चाहिए होता है हमें फंड, और जो फंड है वो हमें home loan के द्वारा प्राप्त होता है। ईएमआई भी अच्छी है, इंटरेस्ट रेट भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा है और home loan लेना भी अच्छा है। लेकिन दिक्कत कहाँ से शुरू होती है? वो होती है जब हम अपनी अर्निंग के हिसाब से home loan नहीं लेते हैं। जैसे बैंक हमें परमिट करती है 50% अपनी सैलरी, ग्रॉस सैलरी जो भी है, अगर हस्बैंड वाइफ दोनों हैं तो दोनों को मिक्स करके 50% और अगर एक है तो 50%। जैसे मान लीजिए हमारी सैलरी 1 लाख रुपए है तो हम 50,000 रुपीज़ तक ईएमआई पे कर सकते हैं, ईएमआई पे कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग जितना home loan हो जाए। तो क्या हमें इतना ले लेना चाहिए? नहीं, एकदम नहीं। एक्सपर्ट कहते हैं और मैं खुद भी सजेस्ट करता हूँ कि 33% ही हमें अपनी सैलरी का home loan लेना चाहिए। Home loan नहीं, जितने भी लोन है, कार लोन, home loan या गोल्ड, जो एक्स वाई जेड जो भी आपने लोन ले सक रखे हैं, उसमें से सबकी ईएमआई जोड़ दें, सबकी, कार की लोन की ईएमआई, home loan की ईएमआई जोड़ के भी आपकी सैलरी का 33% से अबव नहीं होना चाहिए। उसका कारण भी है कि अगर हम सब 50% हमने home loan ले लिया तो home loan का मतलब घर बनाने के बाद क्या उसमें रहना नहीं है?
क्या उसके लिए फर्नीचर्स नहीं चाहिए? या उस स्टैंडर्ड का जब आपने घर बनाया है तो क्या उस स्टैंडर्ड के बाकी चीज़ें, कपड़े या स्कूल या कुछ मेंटेन नहीं होना चाहिए? ऐसा नहीं है, सब कुछ होना चाहिए। और वो तभी हो पाएगा जब आप अपनी अर्निंग का 33% ही home loan लेंगे, home loan या अदर लोन भी, क्योंकि ये कोई कल या परसों ख़त्म हो जाने वाली चीज़ नहीं है। ये आगे आपके 20 साल तक आपके साथ रहेगी home loan. अभी आपको नहीं लग रहा है, आपकी जब आगे लाइफ बढ़ेगी, आपके बच्चे और बड़े होंगे, उनको एजुकेशन की ज़रूरत होगी, हाई एजुकेशन की ज़रूरत होगी, तब आपको एहसास होगा कि कुछ ज़्यादा ही लोन ले लिया है। 33% में आपको कतई एहसास नहीं होगा, अच्छे से आपका घर भी चलता जाएगा और महज पाँच साल में, चार से पाँच साल में आपकी सैलरी इतनी ग्रो कर जाएगी कि वो 33% आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब फिर से आप उसी सैलरी पे आ गए जिस सैलरी पे आप पहले थे। तो it will be very useful thing for you कि अगर आप home loan 33% ही लेते हैं। और मैंने जो सर्वे किया है, देखा है कि जो लोगों की अन हैप्पी लाइफ अनहैप्पी हुई है, अगर आप 33% home loan लेंगे तो आपकी हैप्पी लाइफ मोर हैप्पी हो जाएगी। और एक बात, home loan हमेशा रेपुटेटेड बैंक से लेना चाहिए। मोस्टली ज़्यादा से ज़्यादा ये सोचें कि हम सरकारी बैंक से home loan लें, अगर नहीं हो रहा है तो प्राइवेट भी ख़राब नहीं है, लेकिन रेपुटेटेड बैंक होना चाहिए। ऐसे किसी से नहीं कि कोई नहीं दे रहा है तो वो दे रहा है तो ले लें ना, बहुत लाइफ गड़बड़ हो जाती है, बहुत तरह के चार्जेस लगाते हैं लोग। तो मेरा आपसे यही निवेदन है, इस वीडियो के बनाने का भी मेरे यही आ, सोच है कि आपको सही चीज़ और सही जानकारी दें ताकि आपकी लाइफ हमेशा के लिए हैप्पी रहे। इसी सब बातों के साथ। और हाँ, मैं एक चीज़ और बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो किसी और के लिए हितकर है, किसी और दोस्त के लिए अच्छा रहेगा, तो आप उसको शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद, नमस्कार।